दोस्तो नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में हम दूब घास के गून धर्म तासीर आदी के बारें बात करने जा रहे हैं दोस्तो दूब घास ठंडी तासीर वाली गर्मी के रोगों का नास करने वाली ओजदी बूटी है दूब घास का स्वाद यानि रस की बात करें तो इसका रस मधूर यानि मीठा कसाय यानि कसैला स्वाद वाला होता है तता तिक्त यानि चरपरा होता है महीं दूब घास के गुन लगू यानि आसानी से पचने वाले इस नगद यानि चिकनाहट लाने वाले होते हैं महीं यह थंडी तरावट लाने वाली होती है दोस्तों दूब भास थंडी तासीर वाली होने के कारण ये कफ वे पित का शमन करती है गर्मी को शांत करती है यही नहीं ये पित की बड़ी अनावश्य गर्मी को रक्त के दोसों को खून की गंदगी को गर्मी अधिक लगना मुत्र की सर मदद करती है क्योंकि यह बड़ी रक्त वर गर्भाश की गर्मी के कारण गर्भ नहीं ठैर पाता है तो यह बहुत लाब करती है अता यह गर्मी कम करके गर्भ धारन करने में शहयक होती है यहीं नहीं दूब घास महिना दिकाना खून की कुल्टी होना नक्षीरी छूपना खूनी बवासीर खूनी दस्तों में भी आदभूत लाब कारी मानी गई है दोस्तों इसकी महता इतनी है कि इस बूटी का रस चून परियोग करने से गर्भाश की अनावश्य गर्मी कम होकर गर्भ व्य गर्भाश को खुब शक्ति मिलती है और गर्ब की रक्षा भी होती है और गर्ब पात यानि गर्ब गिरने का जो भै होता है वे दूर हो जाता है इस प्रकार साधरन ची समझी जाने वाली यह दूब घास बूटी कूनों में अधभुत है खुब स्वास्तकारी खुब मानव कल्यानकारी बूटी है तो दो के लिए नमस्कार जै हिन्द जै अर्वेट